तो गाइज़ आज की वीडियो है उन सभी लोगों के लिए जिनको government की तरफ से Mobile मिलते हैं, जो स्टूडेंट्स होते हैं स्कूल कॉलेज के, उनको अगर government की तरफ से स्कीम के तहत एक Mobile मिला होता है government का, और यहाँ पर अगर उनको home button जो है वो शो नहीं होता है, नीचे की तरफ जो होता है, तो उसका सॉल्यूशन क्या है। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको आना होगा आपके प्ले स्टोर के अंदर। आपके Mobile में आप डायरेक्टली प्ले स्टोर में आ जाइएगा। यहाँ पर मैं किसी दूसरे फ़ोन में आपको समझा रहा हूँ क्योंकि अभी मेरे पास वो फ़ोन नहीं है। मेरा फ़ोन जो है टूट के गिर के टूट गया था, मेरे फ्रेंड के पास था, तो मैं वहीं से समझा देता, बट अभी मेरे पास नहीं है तो मैं यहाँ पर आपको बता रहा हूँ आपको करना को क्या होगा। जो मैं इस Mobile में करके बता रहा हूँ सेम एज कर लीजिएगा। आपको यहाँ पर प्ले स्टोर में आकर सर्च करना है नेविगेशन बार, ये आपको सर्च करना है। बहुत सारी एप्लीकेशंस देखने को मिलेगी, जो सबसे ऊपर ये एप्लीकेशन है इसको आपको ओपन करना है और इसको इंस्टॉल पे लगा देना है। अब मैं बताऊंगा आपको इसको इंस्टॉल करने के बाद सेटअप कैसे करना है, ठीक है। यहाँ पर आपको इसको नेविगेशन बार को इंस्टॉल कर लेना अपने Mobile में। अब यहाँ से आपको ओपन करना है, जैसे इसको इंस्टॉल कर लें, डाउनलोड कर लेते हैं अपने Mobile के अंदर। यहाँ पर एग्री पर क्लिक करना है, गो टू सेटिंग देख सकते हैं। यहाँ पर गो टू सेटिंग में आने के बाद इसको अनेबल कर दीजिएगा। यहाँ से डाउनलोडेड ऐप पर क्लिक करके नेविगेशन बार है, यूज़ नेविगेशन बार को ऑन करना है। यहाँ से इसको यहाँ से टिक करिए और ओके, यहाँ पर टाइमिंग चल रही है ओके में, तो इसको पूरा होने देंगे और यहाँ से आपको ओके भी कर देना है। ओके कर दी है, देख भी सकते हैं ओपन डिस्प्ले सेटिंग। तो यहाँ पर यहाँ से भी जो ओवर अदर ऐप्स है यहाँ से भी आप अनेबल कर दीजिएगा। तो देख लेते हैं, थोड़ा सा टाइम लगेगा। नेविगेशन जो एप्लीकेशन है यहाँ पर ये रही, इसको यहाँ से ऑन कर देते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने इसको अनेबल कर दिया है आ, कुछ इस तरह से।
Buy and sell shares easily.
तो आप देख भी सकते हैं नीचे की तरफ ये नेविगेशन बार आ चुकी है। देखिए अब यहाँ से इसको यूज़ कर सकते हैं आप, ठीक है। बस आपको यही बताना था। अगर आपको फिर भी कोई problem आए मुझे comment में बताइएगा, मैं कोई और सोल्यूशन लेकर आऊँगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till bye, take care, love you.